आज भी हम पूरे भारत को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने के लिए एक बड़ा अभ्यान चला रहे हैं। आने वाले पांच वर्सों में हम जल सवरक्षन को बढ़ावा देने के साथ ही 15 करोड घरों को पानी की सप्लाई से जोड़ने वाले हैं। आने वाले पांच वर्सों में हम अपने दूर दराज के गावों में सबालाग किलोमिटर से जादा नई सडके बनाने जा रहे हैं। वर्स 2022 जब भारत अपनी स्वतंत्रता के 75 वर्स का पर्व मनाएगा तब तक हम गरीबों के लिए दो करोड और घरों का निर्मान करने वाले हैं। विश्वने बले ही टीबी से मुक्ती के लिए वर्स 2030 तक का समय रखा हो। लेकिन हम 2025 तक भारत को टीबी मुक्त करने के लिए काम कर रहे हैं। सवाल ये है कि आखिर ये सब हम कैसे कर पा रहे हैं। आखिर नए भारत में बढ़लाव तेजी से कैसे आ रहा है। अध्यक्ष महोदय भारत हजारों वर्स पुरानी एक महान संस्कृती है। जिसकी अपनी जीवन परंपराएं हैं। जो वैश्विक सपनों को अपने में समेटे हुए हैं। हमारे संस्कार, हमारी संस्कृती जीव में शीव देखती है। इसलिए हमारा प्रान तत्व है कि जन भागीदारी से जन कल्यान। और ये जन कल्यान भी सिरफ भारत के लिए नहीं, जग कल्यान के लिए हो। जन कल्यान से जग कल्यान। और तभी तो हमारी प्रेरणा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। और ये सिर्फ भारत की सिमाओं में सिमित नहीं है। हमारा परिश्रम न तो दयाभाव है और नहीं दिखावा। ये सिर्फ और सिर्फ कर्तव्य भाव से प्रेरीत है। हमारे प्रेयास एक सो तीस करोड भारतियों को केंदर में रखकर हो रहे हैं। लेकिन ये प्रेयास जिन सपनों के लिए हो रहे हैं, वो सारे विश्व के हैं, हर देश के हैं, हर समाज के हैं। प्रेयास हमारे हैं, परणाम सभी के लिए हैं, सारे संसार के लिए हैं। मेरा ये विश्वास दिनों दिन तब और भी द्रड हो जाता है। जब मैं उन देशों के बारे में सोचता हूं, जो विकास की यात्रा मैं भारत की तरह ही अपने अपने स्तर पर प्रेयास कर रहे हैं। जब मैं उन देशों के सुख दुख सुनता हूं, उनके सपनों से परिचीत होता हूं, तब मेरा ये संकल्प और भी पक्का हो जाता है। कि मैं अपने देश का विकास, जिससे भारत के अनुभाव, उन देशों को भी काम आ सके। अध्यक्ष महोदय, आज से तीन हजार वर्ष पुर्व, भारत के महान कभी, कणियन, पुंगुन, ड्रनार, उन्होंने विश्वकी प्राचिन्तम भाषा, तमील में कहा था, यादम उरे, यावरुम केडीर, यानि हम सभी स्थानों के लिए अपने पन का भाव रखते हैं, और सभी लोग हमारे अपने हैं। और यह तीन हजार साल पहले की बात कर रहा हूं। देश की सिमाओं से परे अपनत्व की यही भावना भारत भूमी की विशेश्ता है। गंबीर समस्याओं के समाधान का सामुहिक प्रयास है। अध्यक्ष महोदय, अगर इतिहास और पैर केपिटा एमिशन के नजरे से देखें, तो ग्लोबल वार्मिंग में भारत ता योगदान बहुत ही कम रहा है। लेकिन इसके समाधान के लिए कदम उठाने वालों में भारत एक अगरणी देश है। एक और तो हम भारत में 450 गिगावोट रिन्योबल एनर्जी के लक्ष पर काम कर रहे हैं। वहीं दूसरी और हमने इंटरनेशनल सोलार अलाइंस थाबित करने की पहल भी की है। ग्लोबल वार्मिंग का एक प्रभाव ये भी है कि नेचरल डिजास्टर की संख्या और उनकी तिवरता तो बढ़ती ही जा रही हैं। उनका दाइरा और उनके नए नए स्वरू भी सामने आ रहे है। इस स्थीती को देखते हुए ही भारत में कोईलेशन फॉर डिजास्टर रेजिलियन इंफरस्टर्टर्टर बनाने की पहल की है। दुनिया के देशों को इससे जोड़ने के लिए मैं निमंत्रन देता ह। इससे ऐसे इंफरस्टर्टर बनाने में मदद मिलेगी जिन पर प्राकृतिक आपदाओं का प्रभाव कम से कम होगा। अध्यक्ष महोदाए, यूएन पिस्किपिंग मिशन्स में सबसे बड़ा बलिदान अगर किसी देश ने दिया है तो वो देश भारत है। हम उस देश के वासी हैं, जिसने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं, शान्ती का संदेश दिया है। और इसलिए हमारी आवाज में आतंग के खिलाब दुनिया को सतर्क करने की गंबीरता भी है और आक्रोश भी। हम मानते हैं कि एक किसी एक देश की नहीं, बलकि पूरी दुनिया की और मानवता की सबसे बड़ी चुनोदियों में से एक है। आतंग के नाम पर बटी हुई दुनिया उन सिध्धानतों को ठेश पहुचाती हैं, जिनके आधार पर यूएन का जन्म हुआ है। और इसलिए मानवता की खातिर आतंग के खिलाप पूरे विश्वका एक मत होना, एक जुट होना मैं अनिवार्य समझता हूं। अध्यक्ष महोदाए, आज विश्वकास फरूब बताएं। झाम के खिलाप लाख लो लोडिए और इसलिए जिवकास आधार लूएं। लूए जवकास अपनी अपनी सीमाओ के भीतर वार रिटास्वका लूए जाने का विकल्प है। गिवचाने का ही प्ड़प लिए छियोग्चा एक लिए मैंधे मनें। और सयुक्त राष्ठ को नई शक्ती नई दिशाद देनी ही होगी। अध्यक्ष महोदय सबा सो साल पहले बारत के महान अध्यात्मिक गुरू स्वामी विवेकानन जी ने अमेरिका में शिकागो में वर्ल पार्लेमेंट ऑफ रिलीजन के दवरान विश्व को एक संदेश दिया था। यह संदेश था हार्मनी एंड पीस एंड नॉट डिसेंशन विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र का आज भी अंतर राष्टिय समुदाय के लिए यही संदेश है हार्मनी एंड पीस। औहाओ औहाओ बहाओ बहाओ बहाँ לשनोरर देस्वाण णॉर और स्वाण धिनेरश प्यंधिंड हाव्क अर्ण ये अ का बinar,Playgg आ आतिने की उैंश्वाण के कर देह बुदैंने कीन आनल La Asamblea escuchará un discurso... झाल झाल झाल